हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं इसका नाम है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। और इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि अगर ये टॉपिक हो गया और अब तक हमने जो पढ़ा है इसको आप कंपाइल कर दें तो कहीं ना कहीं फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपका मटेरियल कॉस्टिंग आज, आज मतलब इस टॉपिक के साथ ख़त्म होता है। लेकिन हाँ, अगर फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट होता है तो ये एक दिन का टॉपिक नहीं है। आज मुझे सिर्फ कॉन्सेप्ट बताने बताने में एक लेक्चर लग जाएगा और प्रैक्टिस चाहिए थ्री टू फोर लेक्चर, जिसमें वेरिएशन आएंगे, थोड़े थोड़े चेंजेस आएंगे, थोड़ी थोड़ी एडजस्टमेंट आएगी, क्योंकि स्टडी मेट में देखिए हर टाइप की वैरायटी नहीं दी हुई है, लेकिन एग्जाम में हर टाइप की वैरायटी पूछी जाती है, तो हमें उसके हिसाब से खुद को प्रिपेयर करना है। तो हमारा जो आज का टारगेट है, जो कॉन्सेप्ट हमें सीखना है, वह है economic order quantity, right? Economic order quantity. तो जिसमें आपका इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जो है ये टॉपिक यहाँ से शुरू होता है और ये यहाँ पे जाके एंड होता है, राइट? ये आपका टॉपिक ख़त्म होगा। तो सर हम कैसे करने वाले हैं? हम वैसे ही करेंगे जैसा कि हम हमेशा करते हैं। आइए पहले कॉन्सेप्ट का मैं नेम मेंशन कर लेते हैं। अभी हमारा जो एग्जिस्टिंग कॉन्सेप्ट चल रहा था वो शायद कॉन्सेप्ट नंबर टू था, मैं आपको शो कर देता हूँ। Give me one second, right? देखिए कॉन्सेप्ट नंबर टू था हमारा लेवल ऑफ इन्वेंट्री, और इसी में चाहे तो हम इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी कर सकते हैं, लेकिन नहीं, हम इसको अलग से करेंगे, सेपरेटली करेंगे, क्योंकि इसमें हमारा बहुत अच्छा खासा टाइम जाएगा, ठीक है, without any defect and without any wasting of time. बहुत प्यारा टॉपिक है, बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत ज़्यादा लॉजिक्स हैं, फॉर्मूले को समझेंगे, लॉजिक्स को समझेंगे, बट आपका पूरा अटेंशन चाहिए। आइए सबसे पहले लिखते हैं कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट नंबर हमारा है थ्री और टॉपिक का नाम है economic order quantity. Economic order quantity, economic order quantity, right. अब मेरी बात को ध्यान सुनिए, जैसा कि हम हमेशा करते हैं, पहले परमात्मा को याद कर लेते हैं, गणेश जी को याद कर लेते हैं, माँ सरस्वती को याद करते हैं, देन हम आगे स्टार्ट करेंगे। ओम गण गणपतये नमः। गणेश जी आप विघ्नहर्ता गणेश हैं, आप ही कृपा से हमारे सारे विघ्नों का नाश हो, ऐसे मुझ पर कृपा करें। गणेश जी आप रिद्धि सिद्धि बुद्धि शुभ लाभ के दाता हैं, आपकी कृपा से मुझे रिद्धि सिद्धि बुद्धि शुभ लाभ प्राप्त हो, ऐसी मुझ पर कृपा करें। ओम सरस्वती महामाये दिव्य तेज स्वरूपिणी हंसवाहिनी समायुक्ता विद्यादानम करो तुम। माँ सरस्वती आप ज्ञान की देवी हैं, आपकी कृपा से मुझे वो ज्ञान मिले जब तक मैं सीख नहीं पाया, मुझे वो ज्ञान दे जिससे एक मूर्ख इंसान इंटेलिजेंट बन जाता है, सक्सेसफुल बन जाता है, रिजल्ट क्लियर हो जाता है। मेरी सक्सेस के लिए, मेरी लाइफ के लिए मुझे ज्ञान दे माँ, ताकि मैं भी अपने एग्ज़ाम में, अपनी लाइफ में सक्सेसफुल बन सकूँ। जय सरस्वती माता, जय विघ्नहर्ता गणेश।
ओके, सो आई होप अब तक आप हैबिचुअल हो चुके होंगे इस हैबिट के, और नहीं हुए तो आप सीक्वेंस में सारे लेक्चर देखिए, आपको स्टाइल समझ में आ जाएगा, राइट। चलिए, तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी है क्या, इसका आप लॉजिक समझते हैं। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या कहता है? इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी ये कह रहा है कि देखिए आपके ना पैसे बचने चाहिए। इसका नाम ये इकोनॉमिक, इकोनॉमिक मतलब या तो आपका पैसा जो खर्च हो रहा है वो बच जाए, या तो आपकी जेब से पैसा कम जाए। आप समझ रहे हैं मेरी बात? कोई सामान आप पंद्रह रुपये का खरीदने गए, मैं दस रुपये में ले आया, पाँच रुपये बचे कि नहीं बचे? Economic order quantity, order quantity मतलब हम मटेरियल जो मंगा रहे हैं ना, उस पर हमें ध्यान देना है कि हमारी जो कैरिंग कॉस्ट है और ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो कम से कम होनी चाहिए। सर कैरिंग कॉस्ट क्या होती है? Carrying cost is the opportunity cost. Opportunity cost मतलब मान लीजिए मैंने पाँच लाख का सामान आज मंगा लिया, मैंने पाँच लाख की बुक आज प्रिंट आउट करा के रख ली, और हो सकता है कि इसे सेल होने में एक साल लग जाएगा। तो अगर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट दस परसेंट है तो फाइव लाख मल्टीप्लाई में टेन परसेंट, मेरे साल के पचास हज़ार रुपये नुकसान हो गए और बुक सेल भी नहीं हुई। आप समझ रहे मेरी बात? तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या कहती है कि मान लीजिए जब आप एक फाइनेंशियल मैनेजमेंट में टॉपिक पढ़ेंगे कैपिटल बजटिंग, इन्वेस्टमेंट डिसीजन, उसमें आप ये सीखेंगे कि मैं अपना जो पैसा लगा रहा हूँ, मान लीजिए मैंने प्रोजेक्ट ए में लगाया, वहाँ से मुझे बारह हज़ार रुपये मिल रहा है, प्रोजेक्ट बी में लगाया, वहाँ से पंद्रह हज़ार रुपये मिल रहे हैं, कहाँ लगाएंगे? प्रोजेक्ट बी में। तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या कहती है कि जिस मटेरियल में आप पैसे लगा रहे हैं वहाँ की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, आप जिस मटेरियल में पैसे लगा रहे हैं इसकी जगह अगर आप किसी म्यूचुअल फंड्स में लगा देते, आप शेयर मार्केट में लगाते, आप कहीं लगाते, कुछ तो कमाते, कुछ नहीं करते सेविंग अकाउंट में डाल देते, कुछ तो आता, लेकिन यहाँ तो ऑर्डर रखे रखे खराब होगा। तो कितना हमें ऑर्डर मंगाना चाहिए और कितनी कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट मतलब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे मंगाना चाहिए। ये कैरिंग कॉस्ट भी आपकी कम से कम हो और आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट कैसे बेस्ट हो, इसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। ओके, आइए एक बार लिखने की कोशिश करते हैं, इसको समझते हैं। The size of an order, the size of an order for which total of total of ordering cost and carrying cost are minimum. Minimum मतलब हमारी लागत कम लगे। देखो पढ़ने के लिए ये लाइन आप स्टडी मैट से ही पढ़ सकते हैं, लेकिन आप समझेंगे नहीं। कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमें पूरा स्टडी मैट आता है, जो आए पूछ लो। नहीं, आपने पढ़ा है, पढ़ना अलग चीज़ होती है, समझना अलग चीज़ होती है। इसकी वर्ड को जरा एक बार हाईलाइट करो। ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट हमारी कम होनी चाहिए। ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या होती है?
लेट सपोज मैंने जो फाइव लाख की बुक मंगवाई है उसके लिए ट्रैक्टर बुक करना पड़ता है जो कि पाँच हज़ार रुपये लेता है। एग्जाम्पल टेम्पो या ट्रक या ऑटो जो भी, पाँच हज़ार रुपये कैरिंग कॉस्ट है मंगवाने की। कैरिंग कॉस्ट मतलब समझे भैया सामान भिजवा देना, ले तो आएंगे, जैसे डिलीवरी चार्ज है, जिसे आप कैसे बोलते हैं अमेजोन से फ्लिपकार्ट से डिलीवरी चार्जेस लगते हैं, तो ये है डिलीवरी चार्ज। कैरिंग कॉस्ट यानी डिलीवरी चार्ज कि वो आपके ला के तो देगा लेकिन उसका खर्चा कितना, तो आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट भी कम आए और आपकी कैरिंग कॉस्ट भी कम आए, तो वो लेवल ऑफ स्टेज, वो क्वांटिटी, समझिए साइज ऑफ एन ऑर्डर, यानी आपकी ऑर्डर का वो साइज, ध्यान से सुनेगा, आपकी ऑर्डर का वो साइज जहां पे आपकी ऑर्डर कॉस्ट और आपकी कैरिंग कॉस्ट कम हो जाए। अब एक तरीका है, आपको लग रहा है आपको सब समझ लिया, नहीं, तकरीबन तीन से चार लेक्चर की प्रैक्टिस लगेगी, कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी लगेगी, तब जाके ये लाइन समझ में आएगी। सर दो लाइन के लिए हमें पूरी मेहनत करनी है। और आपको लगता है कि नहीं जी क्लास नहीं self study कर लें, कर तो लोगे आप, लेकिन ये जो गहराई है ना वो नहीं जाएगी। एक ना बहुत ही अच्छी लाइन कहा जाती है भागवत में, बिन सत्संग विवेक न होई और बिन राम कृपा सुलभ न सोई। यानी जब तक ऊपर वाले की इच्छा नहीं होगी ये बुद्धि भी काम नहीं करेगी। कुछ होता है ना, पूरे दिन पढ़ रहे हैं लेकिन दो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुए, क्यों? ऊपर वाले की कृपा नहीं है। ब्लेसिंग्स लो अपने टीचर की, गॉड की, पेरेंट्स की, हर काम बनेंगे आपके। ओके, चलिए वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, इसी के साथ अपनी ब्लेसिंग्स भी मुझे दो। तो अब इसमें क्या होता है, EOQ जो हमें निकालना होता है, ठीक है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी जो हमें निकालना होता है, इसमें दो तरीके हैं निकालने के। देखो आईसीए ने आपको ये नहीं बता रखा, लेकिन जितना मुझे आता है मैं आपको सबको सिखाऊंगा, ताकि आप सीए दो, सीएमए दो, सीएस दो, बीकॉम दो, एमकॉम दो, कुछ भी दो, सब एकदम फुल मार्क्स। ओके, तो EOQ में एक तरीका होता है फॉर्मूला मेथड और एक होता है टैबुलेशन मेथड। टैबुलेशन मेथड तो देखिए एक लेक्चर तो मुझे टैबुलेशन पे चाहिए और दो लेक्चर मुझे फॉर्मूला मेथड पे चाहिए, और आज तो मैं बस कॉन्सेप्ट ही समझाऊंगा, तो टोटल चार लेक्चर हो गए, राइट। तो टैबुलेशन मेथड। अब फॉर्मूला मेथड क्या बोलता है कि ये किसने बनाया, ये बनाया हमारे विल्सन भैया ने और Baumol model, B O U M O L, Baumol model method, ठीक है। फॉर्मूला मेथड को हम बाउमल या विल्सन मेथड भी कहते हैं। क्या सर इसकी थ्योरी आती है एग्जाम में? यस, थ्योरी आती है। पूछा जाता है कि economic order quantity, how you can identify economic order quantity, तो आपको लिखना पड़ेगा सब, ये नहीं कह सकते नहीं आता। एग्जामिनर जहां तक सोच सकता है, जब आपकी प्रैक्टिस उससे ऊपर चली जाए, समझ जाना आप पास हो जाओगे। वो पूछे जो पूछना है, हमें सब आता है भाई, वी आर रेडी। नाउ हमारे पास क्या है, टैबुलेशन मेथड में ट्रायल एंड एरर मेथड। अब आप बोलोगे सर समझाओ इसमें, देखो ये अभी समझ में नहीं आएगा, ये धीरे धीरे करके समझ में आएगा। दोनों पोर्शन जब खत्म हो गए तो मैं एक बार रिवाइज करा दूंगा ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए। अभी बस दिमाग में ये रखो कि इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी निकालने के लिए दो मेथड होते हैं, एक टैबुलेशन मेथड होता है और एक होता है फार्मूला मेथड। फार्मूला किसने बताया? आपके विल्सन एंड बॉमल ने ये फार्मूला डिस्कवर किया था, राइट। कई बार ये पूछा जाता है एग्जाम में, जो क्वेश्चन आता है टू मार्क्स का, कि as per the Baumol model या फिर Wilson model How can you identify economic order quantity. तो इस तरीके से भी कई बार पूछ लिया जाता है। ओके, चलिए तो हम एक एक करके लिखेंगे और समझेंगे। सबसे पहले हम पिक कर रहे हैं फॉर्मूला मेथड, फॉर्मूला मेथड। और फॉर्मूला मेथड सीखने से पहले हम इसकी एजम्पशन सीखेंगे। एजम्पशंस स्टडी मैट में टोटल चार पॉइंट बताए, मैं आपको सात बताऊंगा। क्या सर एग्जाम आपकी स्टडी मैट में लिखा हुआ है? हाँ, आइए देखिए, ये देखिए एजम्पशंस लिखी हुई है। अच्छा एक बात बताना, आप सभी को रिक्वेस्ट है, एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कितने बच्चों ने इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी में कभी एजम्पशन सीखी है, ज़रूर बताना मुझे। और जिन्होंने नहीं सीखी वो बोल देना सर पहली बार सीख रहे हैं, एंड थैंक यू बोल देना कि हाँ सर आप हमारे लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। चार पॉइंट है, मैं आपको सात पॉइंट बताऊंगा, ठीक है। आइए सीखते हैं, वन बाय वन हम लिखेंगे और साथ के साथ सीखते हुए चलेंगे। पहला आप लिखेंगे इसमें ordering cost, ordering cost per order, per order and carrying cost per unit are known and they are fixed, they are fixed. मतलब समझे आप क्या, मैं समझाता हूँ। एजम्पशन का मतलब क्या, फॉर्मूला मेथड क्या है कि भैया जो आप हमारा फॉर्मूला लगाने वाले हो यूनिवर्सल मेथड है, हो सकता है कि ये लेक्चर रिपीटर्स भी देख रहे हो, उन्होंने भी पढ़ा हो कि इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का फॉर्मूला होता है रूट टू ए ओ अपॉन में सी। तो फॉर्मूला तो लगा रहे हो, आंसर भी निकाल रहे हो, but you never want to know how this work. उस फॉर्मूले की रीजनिंग क्या है? तो रीजनिंग में पहले कहा गया एजम्पशन समझो कि ये फॉर्मूला काम कैसे करता है। वो कह रहे हैं कि पूरे साल में आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट सेम रहेगी। मतलब सर दस किताबें छपवानी है मुझे, मैं अपने अपना एग्जाम्पल ले रहा हूँ, राइट। दस किताबें छपवानी है भैया सौ रुपये लगेंगे, ओके। भैया पाँच सौ किताबें छपवानी है सौ रुपये लगेंगे। भैया हज़ार किताबें छपवानी है सौ रुपये लगेंगे। दस हज़ार छपवानी है सौ रुपये लगेंगे। यानी आप एक ऑर्डर दो, दो ऑर्डर दो, दस ऑर्डर दो, आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट हमेशा सेम रहेगी। वही वो क्या कह रहा है, per unit are known and fixed, known and fixed. सौ रुपये लगेंगे। अरे सर मैं दो सामान मंगा रहा हूँ, जैसे कई बार क्या होता है आप अमेज़न से मंगवाते हैं, आपने देखा सौ रुपये लगेंगे, चाहे आप एक मंगाओ या दो, तो आप क्या करते हो दो तीन मंगवा लेते हो, या फिर कई बार लिखता है हज़ार रुपये का परचेज कर लो आपका डिलीवरी चार्ज फ्री हो जाएगा, राइट। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, आप सौ रुपये का सामान मंगाओगे तो भी सौ रुपये लगेंगे, एक रुपये का मंगाओगे तो भी सौ लगेंगे, हज़ार रुपये का मंगाओगे तो भी सौ रहेंगे। यानी आपकी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो सेम रहेगी। और नोन, नोन मतलब आपको पहले से पता भी है, ऐसा नहीं होगा कि बिल में छेड़खानी होगी सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये, अरे भाई सौ रुपये बात हुई थी ना, मतलब आपको पहले से पता है कि मेरे सौ रुपये ही ऑर्डरिंग कॉस्ट आएगी, इससे ज़्यादा नहीं आएगी।
और सौ रुपये तो सर डिस्काउंट आपके लिए पचास रुपये ना, सौ रुपये मतलब सौ रुपये, मैं जितनी बार ऑर्डर दूंगा मेरे को सौ रुपये ऑर्डरिंग कॉस्ट लगेगी। और ऑर्डरिंग कॉस्ट नहीं समझ में आ रहा इनिशियली तो आप डिलीवरी चार्ज समझ सकते हैं अभी के लिए। जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे आपका माइंड जो है वो ग्रो होता जाएगा, क्योंकि विघ्नहर्ता गणेश की भी कृपा हो गई आपको, माँ सरस्वती की भी हो गई, तो definitely you will learn very soon. अभी के लिए डिलीवरी चार्ज आप समझ सकते हैं कि जितनी बार ऑर्डर दोगे उतनी बार डिलीवरी चार्ज लगेगा। कई बार क्या होता है जब आप टैबुलेशन मेथड या ट्रायल एंड एरर मेथड समझेंगे, वो कहेगा भैया देखो हज़ार क्वान्टिटी मंगाओगे तो पाँच सौ रुपये लगेंगे, लेकिन आप दस हज़ार मंगाओगे तो सात सौ रुपये में करवा देंगे, तीन सौ रुपये डिस्काउंट हो जाएंगे आपके। समझ रहे हैं आप? ऐसा रियल में भी होता है। लेकिन ये फॉर्मूला कहता है, फार्मूला मेथड, कि आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट फिक्स रहेगी, चाहे आप एक यूनिट मंगाओ, दो यूनिट मंगाओ, दस यूनिट मंगाओ, ओके। और जितनी बार आप ऑर्डर प्लेस करोगे उतनी बार ऑर्डरिंग कॉस्ट लगेगी, राइट। दूसरी एजम्पशन है कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग कॉस्ट का सिंपल सा मतलब समझो फिलहाल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि भैया देखो जितनी बार मैं ऑर्डर प्लेस करूंगा मेरा पैसा तो फंसेगा, और जितनी बार आपका पैसा फंसेगा उतनी carrying cost. Carrying cost let suppose ten percent, जैसे मैंने आपको कहा पाँच लाख का दस परसेंट यानी पचास हज़ार रुपये। तो हर बार कैरिंग कॉस्ट क्या लगने वाली है सर? रेट भी तो चेंज हो सकता है, दस परसेंट की जगह बारह परसेंट, दस परसेंट, पाँच परसेंट, ना, फिक्स है, यही लगेगा हर बार, ओके। और नोन यानी मुझे पहले से पता है, ये नहीं हो सकता कि आरबीआई रूल चेंज कर दे या फिर वेंडर चेंज कर दे, ना, दस परसेंट यानी दस परसेंट, कोई भी गवर्नमेंट की नॉर्म चेंज नहीं होगी, कोई भी रूल कंडीशन चेंज नहीं होगी, कोई भी कोरोना वायरस नहीं आएगा, कोई भी सुनामी और लहर नहीं आएगी। दस परसेंट यानी दस परसेंट, नोन मतलब नोन, समझ रहे हैं आप मेरी बात? टैबलेशन आपका फॉर्मूला मेथड ऐसे ही काम करता है कि हर चीज़ चाहे ऑर्डरिंग कॉस्ट हो, कैरी कॉस्ट हो, हमें शुरुआत से पता है और वो फिक्स्ड है, वो चेंज भी नहीं होगी। या okay, now my dear friend, यहाँ पे आप लिखेंगे पॉइंट नंबर टू, टू में आप लिखेंगे anticipated, anticipated use of material in units is known. वो कह रहे हैं भैया पूरे साल आप कितना प्रोडक्शन करने वाले हो ये इसकी भविष्यवाणी भी बाबा छाछड़ दास कर देंगे। मतलब लेट सपोज मैं बैच बना रहा हूँ, लेट सपोज मैं अभी एक बैच बना रहा हूँ मई ट्वेंटी फोर नवंबर ट्वेंटी फोर का, वेबसाइट पे मैंने आज अपडेट भी किया, उस बैच का नाम है Vighnaharta group one batch, Vighnaharta group two batch, both group batch. Let suppose मुझे पहले से पता है कि मई ट्वेंटी फोर नवंबर ट्वेंटी फोर के लिए मेरे पास हज़ार स्टूडेंट्स आएंगे, पहले से पता है। अब बोथ ग्रुप में अगर मान लीजिए पर सब्जेक्ट दो बुक लगती है तो अब क्या है न्यू सिलेबस में बारह किताबें हो गई, छः सब्जेक्ट मल्टीप्लाई बारह किताबें, हज़ार बच्चे हैं तो हज़ार इंटू बारह, बारह हज़ार किताबें लगेंगी। समझ रहे हैं आप मेरी बात? बारह हज़ार बच्चों में कितने बच्चों को सर्व करूंगा? ओनली वन थाउजेंड, यानी बारह हज़ार बच्चों मल्टीप्लाई में बारह, यानी बारह हज़ार किताबें जो यूनिट्स हैं वो कितने लोगों के लिए जा रही है, हज़ार लोगों के लिए। ओके, बट मुझे पहले से पता है कि हज़ार एडमिशन ही होंगे, मुझे पहले से पता है कि बारह हज़ार यूनिट्स ही लगेगी। This is the formula method assumption. मतलब कह रहे हैं कितना प्रोडक्शन होगा, कितनी यूनिट की जरूरत पड़ेगी, तुम्हें पहले से पता है। तुम्हारी प्रेडिक्शन कभी फेल नहीं होगी। तुमने एक बार बोल दिया ना, ओए ये ढाई किलो का हाथ है, जो भी है मुझे पता है, मतलब चेंज नहीं होगा। I am just trying to create a smile on your face, sorry on my side, गंदी डिबंग थी, I know, अब आदत छूट गई, बचपन में कर लेता था, अब आदत छूट गई। तो आपको हर चीज़ पहले से पता है कि कितनी रॉ मटेरियल की ज़रूरत मुझे पूरे साल पड़ेगी। दस समोसे बनाने पाँच आलू लगेंगे, आपको पहले से पता है पाँच ही लगेंगे, चाहे वो छोटे हो, इतना से भी आलू होगा तो भी पाँच लगेंगे, इतना होगा तो भी पाँच ही लगेंगे, पाँच मतलब पाँच। यानी मुझे पहले से पता है कि मेरी रिक्वायरमेंट कितनी होने वाली है, मेरी डिमांड कितनी होने वाली है। ओके, नाउ आइए थर्ड पॉइंट लिखते हैं, cost per unit of the material is constant and is known as well. अरे भैया, जो आप अभी हज़ार किताबें छपवा रहे हो हज़ार बच्चों के लिए, तो बारह हज़ार किताबें आप छपा रहे हो, तो एक किताब की कॉस्ट लेट सपोज मुझे खुद के लिए हज़ार रुपये पड़ेगी। ये फिक्स है, चाहे पेपर के रेट बढ़ जाए, चाहे जीएसटी का रेट बढ़ जाए, चाहे वो कंपनी वाला छोड़ के भाग जाए, मुझे हज़ार रुपये ही पड़ेगी। आप समझ रहे हैं? पहला था क्वांटिटी पहले से पता है कि बारह हज़ार किताबें लगेंगी, पहले से पता है, हज़ार बच्चों का एडमिशन होगा ये भी पता है, बारह हज़ार किताब लेंगे ये भी पता है, समझ रहे हैं आप? अब वो कह रहा है कि जो बारह हज़ार बुक की कॉस्टिंग है ना वो सेम ही रहेगी, उसकी पर यूनिट कॉस्ट में कभी कोई चेंज नहीं आएगा, ना जीएसटी की वजह से ना पीछे। बट ऐसा सच नहीं होता, ये सिर्फ फॉर्मूला है, फॉर्मूला मेथड एजम्पशन बता रहे हैं कि भाई मेरे को अप्लाई करने से पहले मेरे बारे में जान लो। और ninety percent, ninety percent students ये नहीं जानते हैं, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, ओनली टेन परसेंट स्टूडेंट्स जानते हैं और उनका रिजल्ट आता है हर बार। तो ये जानिए इस फॉर्मूले के बारे में, क्योंकि अब जब मैं क्वेश्चन पढ़ूँगा ना, इंटरप्रिटेशन करूँगा ना, तब आपको पता चलेगा मास्टर इतना क्यों चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था, राइट। तो पर यूनिट की जो कॉस्ट है ना वो मेरे को पहले से पता है, पर यूनिट जो कॉस्ट है वो मेरे को नोन है, जो यूसेज है ऑफ मटेरियल वो भी मेरे को नोन है, यानी ये सारी चीज़ें मेरे को पहले से पता है। Okay, now quantity of material order is received immediately.
That is the lead time is zero. क्या कह रहा है फोर्थ वाला पॉइंट? कह रहा है क्वांटिटी ऑफ मटेरियल, जो मटेरियल की जो आपने ऑर्डर किया है ना, रिसीव इमीडिएटली, तुरंत मिल जाएगा। अब देखो ये भी एक काल्पनिक है, एजम्पशन। एजम्पशन मतलब है कल्पना कर रहे हैं। अब मान लो लॉकडाउन में आप सभी को पता है जब लॉकडाउन हुआ था कहीं भी आना जाना पॉसिबल नहीं था, कुछ भी भेजना पॉसिबल नहीं था, लेकिन ये फॉर्मूला कहता है आएगा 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 आने वाला, ठीक है, मतलब जिसको आना है वो आके ही रहेगा, शाम तक ऑर्डर आ जाता है। अरे सर नहीं, नहीं तो होता ही नहीं हमारी थ्योरी में भाई, एजम्पशन है, मान लिया है, यही होगा तो यही होगा। क्या होगा? ऑर्डर आएगा तुरंत, एक दिन का भी डिले पीरियड नहीं लगेगा। मतलब हमारे लिए कोई भी मार्जिन ऑफ सेफ्टी रखने की जरूरत नहीं है, आज ऑर्डर दिया है शाम तक आ जाएगा। जबकि ऐसा सच नहीं होता। मैं आपको बताऊं अपना एग्जाम्पल, अभी vighnaharta costing book जब बन रही थी तकरीबन दस दिन में बुक आनी थी, महीना भर लग गया, मशीन ख़राब हो गई जी, लेबर गांव चले गए, बहुत सारी दिक्कत। लेकिन ये फॉर्मूला कहता है ऐसा नहीं होता। हमारी थ्योरी मानोगे, हमारा फॉर्मूला मानोगे तो तुम्हें ये मान के चलना पड़ेगा तुरंत आपका मटेरियल आ जाता है। ओके राइट सर, ये तो बहुत सॉलिड है। <laughs> हाँ ऐसा ही है जैसा भी है। ओके नाउ फिफ्थ पॉइंट लिखिए, carrying cost is computed on the average value of inventory order. देखो इसका मतलब होता है कि क्वांटिटी जितनी ऑर्डर की है ना डिवाइड बाय टू आप करोगे ना, तो carrying cost is computed on the average value of inventory order. Average value inventory order, तो इन्वेंट्री ऑर्डर क्या है? इन्वेंट्री ऑर्डर होता है हमारे लिए क्यू, राइट। इसका एवरेज, एवरेज मतलब होता है डिवाइड बाय टू, मल्टीप्लाई में होगा कैरिंग कॉस्ट पर यूनिट। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को? मैं दोबारा समझाता हूँ। पहली चीज़ तो लॉजिक समझो, क्यू बाई टू का मतलब क्या है। क्यू मतलब, जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि मान लीजिए आपने आज यूनिट ऑर्डर की वन लाख, आपने, आपने एक अप्रैल को ऑर्डर किया, राइट। अब टिल एंड ऑफ अप्रैल हो गया, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, कितने मंथ हो गए? वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। आपका वन लाख का स्टॉक जीरो हो गया। देन आप अगेन ऑर्डर करेंगे, राइट। अब ये थोड़ा ना कि पूरे साल खाली बैठेंगे, तो अब आपने दोबारा ऑर्डर किया, कितना ऑर्डर किया? वन लाख का। देन अगेन यहाँ आपने कब ऑर्डर किया? सितंबर में। सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, आपका फिर से ऑर्डर क्या हो गया? जीरो हो गया। कितनी यूनिट की थी? वन लाख। तो अगर मैं एवरेज लूँ तो one lakh plus one lakh two lakh divide by two, यानी वन लाख आपका रहा। एवरेज का मतलब क्या होता है? देखो अगर हम यहाँ पे भी एवरेज लें, यहाँ पे भी एवरेज लें, तो वन लाख का एवरेज कितना होता है? फिफ्टी थाउजेंड। अगर मैं यहाँ पे भी लूँ तो एवरेज कितना होता है? फिफ्टी थाउजेंड। वो ये क्या कह रहा है, कहने का मतलब समझो कि जो यूनिट आई है, एक लाख यूनिट आई है, ऐसा तो नहीं वो सौ पीस में रहेगी। जितनी भी यूनिट आपने ऑर्डर की है वो कहीं ना कहीं कंज्यूम भी तो होगी। अब मान लो मैंने, मान लीजिए एक हज़ार बुक मंगा ली vighnaharta costing book, राइट, एक हज़ार की मुझे पड़ी, एक हज़ार बुक है, एक हज़ार मल्टीप्लाई में एक हज़ार कितना होता है, जरा जोड़ लो मेरे को कितना पड़ा। क्या वो इतनी ही रहेंगी या रोज एक दो चार पाँच दस ऑर्डर जाते रहेंगे? अब जो लेक्चर ये आज देख रहे हैं उन्हें लगा हाँ सर, सर तो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आज ही बुक ऑर्डर कर दे, गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक किया, बुक ऑर्डर, मान लो आज दस ऑर्डर प्लेस हो गए, राइट। तो अब जो दस ऑर्डर प्लेस हुए हैं, क्या वो ए, इतना ही स्टॉक रहेगा या कम होगा? वो धीरे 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 करके जीरो की तरफ जाता रहेगा। तो एवरेज लेने का मतलब ये होता है कि देखिए opening plus closing divide two का मतलब ये होता है, या फिर ये कहिए कि ओवर द स्टॉक हमारे पास सेम नहीं है। वन लाख तो मंगाया था लेकिन वो पचास हज़ार भी होता है, वो पच्चीस भी होता है, वो तीस भी होता है, पैंतालीस भी होता है, पचास भी होता है, वो कम भी होता है। तो रोज रोज का हिसाब तो रख नहीं सकते, तो इसलिए हम एवरेज लेते हैं कि ओवरऑल ड्यूरिंग द ईयर हमारे पास पचास हज़ार का स्टॉक रहा। This is Q by two, okay okay. और उसके बाद इसने क्या कहा, इसने कहा carrying cost is computed. Carrying cost यानी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? कैरिंग कॉस्ट कंप्यूट करने के लिए आप एवरेज लेंगे, फिर आप कैरिंग कॉस्ट पर यूनिट जो होगा उसे आप मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या होता है, डोंट वरी, फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगा at the end of the discussion, अभी बस आपको समझा रहा हूँ, right. Okay, now point number six, the carrying that the carrying cost, carrying cost is computed as a fixed percentage, as a fixed percentage of purchase price. यानी आपका जो परचेज प्राइस का होगा ना वो फिक्स परसेंटेज उससे मल्टीप्लाई हो जाएगी। जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, हम क्वेश्चन कर रहे थे मटेरियल कॉस्ट, राइट। मान लीजिए ये क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन है स्टोरेज कॉस्ट है eight percent and average inventory, और कहते हैं cost per KG of raw material is two rupees. तो कह रहे हैं आपका आंसर कैसे आएगा, आपका जो कैरिंग कॉस्ट है वो कैसे आएगा, दिस इज टू मल्टीप्लाई में एटीन परसेंट इक्वल्स टू वन पॉइंट सिक्स। आप ऐसे निकालेंगे, यानी आपकी जो फिक्स कॉस्ट है ना, ये वाली कॉस्ट, ये वाली कॉस्ट कौन सी होगी, purchase price, right. Purchase price हो गया, परचेज प्राइस को मल्टीप्लाई करना है आपको स्टोरेज कॉस्ट यानी कैरिंग कॉस्ट से, तो फिर आपका क्या निकल के आ जाएगा, आपका कैरिंग कॉस्ट निकल के आ जाएगा। ओके, वो ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं। Now the last assumption of this formula. Sir ये क्या खत्म हो गया? नहीं नहीं, अभी तो मेरे को चार्ट समझाना है, फिर फॉर्मूला लिखना है, फिर एक क्वेश्चन जरूरत पड़ी तो अभी जो दिखा रहा हूँ वो सॉल्व भी करूँगा। थोड़ा रुको भाई। देखो यार, ये बैच जब मैं चला रहा था, जब मैंने आपके वीडियो बनाना शुरू किया, मैंने एक बात बोली थी, इस बार पेपर में लेट सपोज छः क्वेश्चन है ना, तो आप ये मत सोचना, हो सकता है सात हो, छः या सात जो भी हो, देख लेंगे। हाँ, तो जितने भी क्वेश्चन है, मैं ये नहीं देखना चाहता कि आप आके बोले कि मैं ये नहीं कर पाया या फिर मुझे ये नहीं आता था इसलिए मैंने ये कर लिया। नहीं, इस बार मैं चाहता हूँ आप आके बोले सर दो डाला, सारे आते थे सर, मैंने तो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो जिस पे आया अस्सी नब्बे पूरे सौ उसको पहले किया, जो पूछना है पूछ ले, I am ready for all, I am ready for all. Okay, तो ये वाला एटीट्यूड मुझे आप में सब में देखना है। नाउ डियर फ्रेंड, एक लास्ट पॉइंट लिख लो, यूसेज और consumption of the inventory, inventory is fairly constant, fairly constant throughout the year. कह रहा है जो यूजेस और कंजम्पशन है ना इन्वेंट्री की, fairly constant throughout the year. ऊपर वाले में आपने पता है क्या पढ़ा था कि क्वांटिटी ऑफ जो मटेरियल है, अ, यहाँ पे uses of material is known, वो कह रहा था कि एक हमने बुक कितनी मंगाई, हज़ार एडमिशन हो रहे हैं, मल्टीप्लाई में ट्वेल्व यानी बारह हज़ार बुक्स मंगवा ली हमने, राइट। हमें पता है कितना एडमिशन होगा, लेकिन ये पॉइंट कुछ और कह रहा है। ये कह रहा है कि इसका जो कंजम्पशन है ना, कंजम्पशन वो पूरे साल में एक ही रहेगा। यानी लेट सपोज बारह हज़ार है किताबें, राइट, हज़ार एडमिशन है, मतलब एग्जाम्पल वो ये कहना चाहता है कि आप दस बारह दस स्टूडेंट्स को रोज सेल करेंगे, बारह इंटू दस एक सौ बीस किताबें रोज सेल होंगी, वो ये कह रहे हैं। यानी कंजम्पशन जो मैंने बारह हज़ार किताबें मंगाई है हज़ार स्टूडेंट्स के लिए, हज़ार क्या है आउटपुट है, इनपुट क्या है बारह हज़ार किताबें, बारह हज़ार किताबें is output for one thousand students, right. तो वो बारह हज़ार किताबें रोज का सेम है, दीपावली होगी तो भी सेम है, ईद होगा तो भी सेम है, संडे है तो भी सेम है, कोरोना है तो भी सेम है, हर केस में कंजम्पशन सेम रहेगा, वो आपसे ये कहना चाहता है। तो इसी के साथ हमने इसकी एजम्पशंस थी सेवन की सेवन कर ली, राइट। नाउ ये हमारा पहला हो गया, हमने लिखा फॉर्मूला मेथड में, अ, एजम्पशंस, राइट, ए, और इसमें भी ना ऐसे लिखो one, one A, that is formula method में एजम्पशंस। नाउ अब हम देखेंगे फॉर्मूला।
अरे भैया तुम्हारा फॉर्मूला देखने के लिए हमारी आंखें तरस गई और तुम बस लगे पड़े हो थ्योरी सिखाने में। भाई मजाक नहीं है, सच में एग्जाम में पूछ लेगा, रो पड़ोगे आपकी हमें एग्जाम्पशन याद नहीं थी। लेकिन अब, अब आपने उस्ताद की, मास्टर की वीडियो देख ली, अब तो आप कर लोगे, I know. Economic order quantity, this is root two A O upon में सी। वेट करना ड्यूरिंग दिस थ्री लेक्चर जो आज के बाद होंगे, मैं आपको इस फॉर्मूले का पूरा डेरिवेशन सिखाऊंगा, हर एक चीज़ सिखाऊंगा, बट थोड़ा सा आपको ग्रो अप करना चाहता हूँ, क्योंकि एक ही दिन सब कुछ सिखा दूंगा ना तो हैंग आउट हो जाएगा, फिर आपको सर मज़ा नहीं आ रहा आपके लेक्चर नहीं देखने। अभी कुछ दिनों से मैं लेक्चर नहीं डाल पाया, बहुत सारे बच्चों के मैसेज, सर लेक्चर कब आएगा, सर लेक्चर कब आएगा, कमेंट में, व्हाट्सअप पे। हाँ व्हाट्सअप नंबर पता है ना, 9354719404। तो सबने बहुत पूछा और मुझे बहुत अच्छा लगा। हाँ ये नहीं पूछा कि आप ठीक हैं, आप मर गए, वो, वो अलग बात है। ये ज़रूर पूछा सर लेक्चर कब आएगा, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, वो नहीं बोला, लेकिन हाँ लेक्चर कब आएगा ये ज़रूर बोला। मतलब कहीं ना कहीं ये था कि हाँ लेक्चर कब आएगा। तो लेक्चर की कंटिन्यूटी में थोड़ा सा मैं टाइम ले सकता हूँ, लेकिन जो क्वालिटी डिलीवर करूँगा ना, लाइफ टाइम तुम्हारे डीएनए में रहेगा, तुम्हारा बच्चा भी पैदा होगा ना तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का फॉर्मूला नहीं भूलेगा। मजाक कर रहा हूँ, इन द सेंस कि आपके ब्लड में एकदम डीएनए की तरह वो पाया जाएगा। थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, सब्र के साथ पढ़िए, एकदम शिद्दत के साथ पढ़िए। रिजल्ट इसलिए ना आए कि आपने कोशिश की, रिजल्ट इसलिए आए क्योंकि आप डिजर्व करते हैं पास होना, याद रखिएगा, ठीक है। तो मैं ये डेरिवेशन सिखाऊंगा, बट मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए ताकि मैं थोड़े थोड़े करके सिखाते रहूँ, और जब तक ये ईओक्यू मैं बोलूँ हाँ आज ख़त्म हुआ, उस दिन इतना कॉन्फिडेंस हो कि भाई देख लेंगे जो भी होगा, राइट। अब मेरी बात को ध्यान सुनिएगा। A, A equals to annual raw material units to be purchased, या फिर आप लिख सकते हैं एनुअल रिक्वायरमेंट। सर समझा भी दो, अरे रुको तो सही। या फिर इसको आप बोल सकते हैं डिमांड ऑफ मटेरियल, या फिर आप इसे लिख सकते हैं एनुअल यूसेज और कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल। एक बात बताओ सर, आप पगला गए हो क्या? क्या हुआ सर, क्या हुआ? इतने सारे नाम कौन लिखता है वे? एक्चुअली नाम इसलिए है क्योंकि क्वेश्चन में सेम ए को, ए यानी एनुअल डिमांड को अलग अलग तरीके से पूछा जाता है। There are lots of variety to ask the same thing. और आप क्यों स्टडीमेट करके बाकी किताबें सॉल्व नहीं कर पाते? आरटीपी में आता है कंफ्यूज जाते हो, एमटीपी में आता है कंफ्यूज जाते हो, एग्जाम में आता है कंफ्यूज जाते हो। क्यों? बिकॉज आपको यही नहीं पता कि इसी चीज़ को पूछने के और भी तरीके हो सकते हैं।
कई बार जो ए है, ए है इसको annual raw material units to be purchased, कि हमें पूरे साल में कितनी यूनिट परचेज करनी है ये भी कहा जाता है। कई बार एनुअल रिक्वायरमेंट कि भैया साल में हमें इतनी जरूरत पड़ेगी ये भी कहा जाता है। कई बार डिमांड ऑफ मटेरियल, मतलब मटेरियल की कितनी डिमांड है, मतलब आपके मटेरियल की कितनी डिमांड है, अगर ये क्वेश्चन बोल रहा है तो उसको ए बोला जाएगा। क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे ना, ये सारे नाम मैं आपको दिखाऊंगा, don't worry. Now annual usage, पूरे साल में, या अल्लाह क्या किया आपने, हाँ एनुअल यूसेज पूरे साल में कितना यूज करोगे मेटल वो बता दो, या फिर consumption of raw material, consume कितना करोगे पूरे साल में वो बता दो। कुछ भी पूछेगा समझ जाना वो ए की बात कर रहा है, ए की बात कर रहा है। इस फॉर्मूले में ए का मतलब ये सारा हो सकता है। हर सेम क्वेश्चन में सारी चीज़ें एक साथ काम नहीं करेगी, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन में अलग अलग वैरायटी में अलग अलग नामों से ए जाना जाता है, वो ए ये है। Okay now my dear friend O, मैंने आपसे बोला है कि मैं आपको ये पूरा डेरिवेशन सिखाऊंगा, just allow me time, I will teach you full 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 derivation, okay, but थोड़ा सा टाइम दो मुझे डेवलप करने का आपके दिमाग को, right. O, O is ordering cost, ordering cost per order, मतलब एक, मतलब जिसको मैंने आपको सिंपली क्या बोला, डिलीवरी चार्ज, हाँ, कि एक ऑर्डर को प्लेस करने में कितना हमारा पैसा लगता है। Now C, C equals to carrying cost per unit per unit per annum, याद रखिएगा carrying cost per unit per annum, carrying cost per unit per annum, right. अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए, ये क्या बोल रहा है जरा इसको समझिए। हमारा फॉर्मूला जो हमने सीखा था वो था क्यू बाई टू इंटू में carrying cost per annum per unit, right. ये कह क्या रहा है इसका मतलब पहले समझो आप। कैरिंग कॉस्ट का मतलब अभी तो मैं सिखाऊंगा, और मैंने आपसे बोला मुझे दो चार लेक्चर लगेंगे, मैं तीन बोल रहा हूँ, हो सकता है पांच भी लग जाए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ध्यान सुनेगा, जो मटेरियल रखा है, रखा है उसकी लागत क्या होगी, उसकी लागत क्या है, और यहां पे लिखना अवसर लागत। अवसर लागत को इंग्लिश में बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अब मान लीजिए आपको बुक सस्ती मिल रही थी, मेरे को हज़ार जो बुक थी हज़ार रुपये के ना मिल के पाँच सौ की मिल रही थी, तो उसने बोला आज ही ऑर्डर कर दोगे ना तो मैं आपको हज़ार नहीं दो हज़ार बुक दे दूंगा, ले लो आप। मैंने कहा दे दो। अब मेरे पैसे तो उतने लग गए, लेकिन पैसे तो जेब से चले गए ना ऑफर के चक्कर में, मैं तो खाली हो गया ना। अब वो पैसा अगर बैंक में होता, मेरे पास होता, मैं कुछ और काम करता। अब मान लो वही पैसा मैंने बैंक से लिया, फिर बैंक ने वही वही पाँच लाख मुझे पंद्रह परसेंट से दिया, मेरा तो नुकसान हो गया ना भाई।
हो गया कि नहीं हो गया? तो वही वो कह रहा है कि अवसर लागत क्या है, जो मटेरियल आप मंगा के अपने गोडाउन में रखने वाले हो, जो मटेरियल आप रखने वाले हो उसकी अवसर लागत क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है। अगर यही पैसा आप अपने मटेरियल में ना लगा के कहीं और लगाते तो क्या कमाते, इस पैसे की क्या रिटर्न होती। This is your opportunity cost. ठीक है, मैं अगेन इसको एक्सप्लेन करूंगा। What you can say here that is, जितनी क्वांटिटी खाली है मल्टीप्लाई में उनकी लागत। अब जो मटेरियल सेल हो गया, लेट सपोज मेरे पास हज़ार यूनिट थी, हज़ार यूनिट में दो सौ सेल हो गया, आठ सौ बच गया, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो मैं अब आठ सौ पे कैलकुलेट करूंगा ना, जो दो सौ सेल हो गई उस पर तो नहीं करूंगा ना। तो ऑलवेज अपॉर्चुनिटी कॉस्ट उस स्टॉक पे होती है जो कि अभी खाली है, जो सेल नहीं हुआ, जो यूज नहीं हुआ, जो अभी पड़ा हुआ है गोडाउन में, याद रखना। ओके, नाउ <coughs> ये बातें याद रखना छोटी सी है। ये, ये वाला पॉइंट बस नॉलेज के लिए, एग्जाम से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये मैंने आपको समझने के लिए बताया। बाकी लेटर ऑन धीरे धीरे हर बात समझ में आएगी। ये आपका हो गया जी फॉर्मूला। ओके, नाउ लास्ट इसमें हमें सीखना है diagrammatic representation, diagrammatic, diagrammatically representation of economic order quantity, right. Now my dear friend, ये क्या कहता है? ये कहता है कि ये है आपकी कॉस्ट और ये है आपका साइज ऑफ ऑर्डर। पहले तो इस लाइन को समझो कि जितना हमारा साइज ऑफ ऑर्डर बढ़ेगा, जितना ऑर्डर बढ़ेगा उतनी हमारी लागत बढ़ेगी, राइट। तो ये कहता है कि देखो आपकी ये है कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट, और ये है आपकी, ये आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट, राइट। और जिस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे ये दोनों इंटरसेक्ट हो जाते हैं उसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। जिस पॉइंट पे ये दोनों इंटरसेक्ट हो जाते हैं उसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। आपके एग्जाम में अगर ये आ गया ना तो विथ ये डायग्राम बनाना, विथ जो पॉइंट्स मैंने कहा है वो लिख देना। अगर पाँच मार्क का है पूरी थ्योरी आपको अलॉट हो जाएगी, five out of five, please miss मत करना, राइट। सर ये इतना आपने सीख लिया, एक आध क्वेश्चन वोश्चन करा लो कि थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए, right. This is the moment for the question. Okay, क्वेश्चन कहता है calculate the economic order quantity. क्या रहा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बताओ हमें, यानी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पूछ रहा है, कोई नहीं बता देंगे इसको, क्या दिक्कत है। Following information also state the number orders to be placed in a year. पूछ रहा है कि नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने होंगे वो बता दो पूरे साल में। ओके, तो देखो टोटल ऑर्डर है टेन थाउजेंड, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी से डिवाइड कर देंगे, नंबर ऑफ ऑर्डर आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, ten thousand is our A, ordering cost per order is O, and this is two into eight percent is our C, right. Please अब मैं आपसे बोल सकता हूँ, बहुत मेहनत की आपके लिए, चालीस मिनट बोला है मैंने इस क्वेश्चन के लिए भी, अलग से एक थैंक यू कमेंट में ब, ब, बोल सकते हो तो बोल देना यार, एक बार दिल से बोल देना जय विघ्नहर्ता गणेश, जय माँ सरस्वती। मेरे लिए उतना ही काफ़ी है, मुझे थैंक्स नहीं बोलोगे, मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ूंगा, आप सभी को दिल से थैंक यू बोलूँगा, प्लीज़ मेंशन करना। आप लोग ये जब बोलते हैं ना लेक्चर चाहिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एक बार मेरी बात भी तो मान लिया करो ना। और एक बार क्या, हर लेक्चर में मानो यार, जब हर लेक्चर के लिए वेट करते हो तो हर लेक्चर में बात माननी चाहिए ना। दुआएं मिलती है पता है, जब आप मेरी बात सुनते हो ना, और जब मैं आपको बोलता हूँ गॉड ब्लेस यू, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरे बच्चे ने मेरी बात मानी। And I am here to help you. मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा कितने लाइक्स आए कितने कमेंट्स आए, लेकिन हाँ जब मैं गॉड ब्लेस यू बोलूँगा ना आपके कमेंट में, मुझे बहुत खुशी मिलती है यार कि मैंने एक बच्चे को गॉड ब्लेस यू बोला और ये बच्चा इस बार पास होने वाला है, राइट। देखिए ए, ए क्या है, टेन थाउजेंड के जी, राइट। ओ कितना है, ये फिफ्टी, सी कितना है जी, eight percent of rupees two, this is zero point one five. अरे सर ये वन फाइव नहीं होगा, जीरो पॉइंट वन सिक्स होगा, हाँ one six, right. Now economic order quantity equals to two A O upon में सी, ओके। एंड अगर आप इसे अप्लाई करेंगे, root two into A is ten thousand, O is rupees fifty and C is zero point one six. If you solve it you will get twenty five hundred K G. Question की पहली रिक्वायरमेंट थी ई ओ क्यू, दूसरा वो कह रहा है नंबर ऑफ ऑर्डर्स पर एनम बता दीजिए। तो number of orders per annum, right, A upon में ई ओ क्यू। देखो यार, हम एक बार में कितना ऑर्डर करेंगे, पच्चीस सौ। टोटल कितना मंगवाना है, दस हज़ार। तो दस हज़ार टोटल मंगवाना है और एक बार में हम करेंगे पच्चीस सौ, तो कितने ऑर्डर प्लेस करोगे, तो ten thousand divide by twenty five hundred is four. ये फॉर्मूला नहीं है, लॉजिक है। लेट सपोज तुम एक बार में दो रोटी खाओगे, घर में दस रोटी, बताओ कितनी बार में दस रोटी खत्म होगी, पांच बार में। Ten divide by two equals to five, simple है। देखो हर चीज़ फॉर्मूला नहीं होती, थोड़ा सा ब्रेन का लॉजिक यूज़ करोगे, सेंस यूज़ करोगे, definitely you can crack, okay. तो मेरे दोस्त ये क्या हो जाएगा, टेन थाउजेंड के जी अपॉन में twenty five hundred K G equals to four order, right. ये हो गया आपका आंसर। तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के, जितना आप शिद्दत से मुझे बोलते हैं ना अगला लेक्चर कब आएगा, उतनी शिद्दत से एक बार जय विघ्नहर्ता गणेश, जय गणपति जी, जय सरस्वती माँ लिख दीजिएगा प्लीज़। मेरे लिए एक बड़ा भाई, एक टीचर, एक मेंटर होकर मैं आपके आगे हाथ जोड़ रहा हूँ। आपसे एक कमेंट नहीं लिखा जाता, प्लीज़ लिखिएगा। एंड मैं आप सभी को दिल से गॉड ब्लेस ही बोलता हूँ। दुआओं का खाता बनाइएगा। जो भी दोस्त आपका डिस्टर्ब हो रहा हो, सेल्फ स्टडी कर रहा हो और उसे लग रहा हो कि वो कॉस्टिंग में परेशान है, ये वीडियो उसके साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Okay, thank you, all the best. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye and take care.